किताब बिपरन की रीत तूं साचदा मार्ग पाग पञ्जमा लेखक सरदार गुर्बग सिंग काड़ अफगना चौथे कांड़ दा सतारमा पाग गुर्मत दा सदीवी तरम जोद अवाज गुर्जंट सिंग रूप वाड़ी वाहिकुर जी का खाल सा वाहिकुर जी की फते प्यारे प्रभू दे काउतक मेरे मान अते चेत विच आवसे हन मेनू माया वाड़ी पटकना पोल गई है माया दे मोदी फाई मुक गई है मेरी सारी उमर रात विकारनाड जंग करदियां बीत रहाव हों गुसाईंदा पहलवानडा मैं गुर्मिल उच दुमालडा सब होई चेंज इकठिया दई बैठा वेखाई आप जीओ वात वजन टमक पेरियां मल लथे लेंदे फेरियां नहते पांच जुवान में गुर्थापी दिती कांट जीओ सब इकठे होई आया करजासन वाट बटाया गुर्मुख लाहा ले गए मनमुख चले मूल गवाई जीओ तुम वरना चेहना बाहरा अर दिसें हाजर जाहरा सुन सुन तुझे ते आई दे तेरे पगतर ते गुनतास दीओ मैं जुग जुग दै सेवडी गुर कटी मेंडी जेवडी हों बहुड चेंजना नचूँ नानक आउसर लदा पाल जीओ पन्ना चुहतर अर्थ मैं मालक वाई गुरू दा अंजान जया पैलवान सा पर गुरू नू मिलके मैं उच्चे दुमाले वाड़ा बन गया हां जक्त अखाडे विच सारे जीव आ इकठे होई हान ते इस अखाडे नू प्यारा वाई गुरू आप बैठा वेख रहा है वाजे टोलनगारे वाजरे हन पावहर पासे माया वाली अपो तापी वाली दोड़ पाज कर रहे हन पैलवान आ इकठे होई हन पेटदे दुआडे जग्त अखाडे विच फेरिया ले रहे हन मेरी पेट होते मेरे गुरू ने थापी दिती ता मैं वरोदी पंजे कामाद को जवान काबू कर ले जे वाई गुरू जी दा इस जांगनार कोई वास्ता ना होए ता वो आप बैठके इस चेंज नू क्यों वेख रहे है एस विच जेत पराप्त करन वाड़िया नू वो मान तान के सकार्न दिन्दा है वास्त विच ए सारा खेर पसारा अते जेत अते हार सब कुछ वो आप ही आप है सुक्रत सहारे सु ए ब्रत चड़े अन दिन आप आपस्यों लड़े सुर्खी पांचों राखे सबे तो दूजी देश्ट ना पैसे कबे पन्ना तेन सोच ताली अर्थ बार बार हरके गुणगा के मनुख इस सित्त सला दी कमाई नू अपनी जीवन दा सहारा बना लेंदा है अते इस अउखी काटी उते चड़दा है के हार विड़े अपनी आपना लड़दा है पाव अपने मन नू मुड़ मुड़ विकारावलनों रोगदा है पंजे ही ग्यान इंद्रियान वासवेच राखदा है तां किसे उते भी कदे उस दी मेर तेर वाली नगाव नी पेंदी इस जांग दे होर पक गगन दमामा बाजेो परियो निशाना काओ खेत जो मांडेो सूर मा अब जूजन को दाओ सूरा सो पहचानी है जो लरे दीन के हेत पुर्जा पुर्जा काट मरे कबू न छाड़े खेत पन्ना ग्यारां सो पांजा अर्थ जो मनुख इस जगत रूप रणपूमी विच दलेरो के विकारां दे टाकरे ते अड़ खलूंदा है ते ए समझदा है के ए मनुखा जीवन ही अजिहा मौका है जदो एना ना लड़िया जा सकदा है ओ है असल सूर्मा उस दे दसम दुवार विच तौंसावा जदा है उस दे निशाने ते चोट पैंदी है पावस्दा मन प्रभू चर्ना विच उडारिया लोंदा है जिते किसे प्रकार दी पाउच ही नहीं हो सकदी उस दे हिर्दे विच प्रभू चर्ना विच जुडे रेंदी तौं पैंदी रेंदी है दागे होए सो रानमें जूजें बिन दागे पाग जाई सादू होए सो पगत बच्छाने हर लए खजाने पाई पन्ना नौसो सतर अर्थ जिनना दे मत्योते मालक दा पगती दा निशान हुंदा है गोरान पूमी विच लड़ मर्दे हन जो इस निशान तो सक्णे हन विकारान ना टाकरा पैन मुह माया दा पर वापैन ते उस दे असर विच आखे प्रभू नौ पोल जान वाली पाँज खा जान दे हन पर जो मनुख प्रभू दा पगत बंदा है वो पगती नार साज पंदा है ते प्रभू उस नो अपने दर ते प्रवान कर लेंदा है राजन राम रवे हितकार रण में लूजे मनुमा मार रात दिनन्त रहे रंग राता तीन पवन जो गचारे जाता जिन जाता सो तेसी ही जिहा अत नर्माइल सीजस दिहा रहसी राम रिद एक पाए अंतर शव्द साच ले वलाए पन्ना नो सो अकती अर्थ जो मनुख प्रकाश श्रूब प्रभूनु प्रेम नल सिमरदा है वो अपने कोजे मनु वास विच ले आके इस जगत आखाड़े विच कामादक वेरिया नल लड़दा है अते ओ मनुख दिने राद प्रमात्मा दे प्यार विच रंगिया रिंद है तेन पबना विच व्यापक ते सदा थे रेन वड़े वाही गुरुजी नाल ओ मनुख पकी जान पशान पालेंद है जेस मनुख ने प्रमात्मा नाल जान पशान पालेंद है वो उस वरगा ही हो गया, वो माया दी मारतों उतां हो गया, उस दा आत्मा बड़ा ही पुवित्र हो जान्दा है, ते उस दा सरीर भी सफल हो जान्दा है आनांद सुरूप और मादमा सदा उस्दे हेर्दे विच ठेक्या रिंदा है उस्दे मानविच सद गुर्दा शावद वास्ता है ते ओ मनोख वाई गुरुविच सुर्ट जोड़ी राकदा है गुर्पूरे वजी वादाई नानक जित्ता बेखाडा जियो पन्ना एक सो तेन अर्थ पूरे गुरुदी राही मेरे अंदर आत्मक उत्षादा मनो टोल वाजपया ते मैं विकारा नड हो रिया आउखा कोड़ जेतले इशनान दान करें नहीं बुझें एक मनुआ मार मने सें लुझें साचे शब्द रते एक रंगी साचे शब्द मिलाई है पन्ना एक हजार श्यारी अर्थ अनेका प्राणी तीठा दे इशनान कर दे हन दान कर दे हन पर इना कथ तर्म कर्मा नाड सही जीमा रा नहीं समझ सक दे कई ऐसे हन जो अपने माननों विकारांबलों मार के सदा माननाड जंग कर दे रहीं दे हन नोट खालसा सो करे नित जंग इस जंग वेच रुज्जा होया मनुख ही खालसा वो प्रभू दे प्रेम रांग वाले बंदे सदा थिर प्रभू दी सिप्त सलादी बानी वेच ही रंगे रहीं दे हन गुरू दे शब्द ग्यान दी रही वाई गुरू नाड उनादा मेल होया रहीं दा है नाना रन से सिज्जी है आत्म जीते कोई हौमे आनसियों लार मरे सो शोब बादू होई मनी मिटाए जीवत मरे पूमी वेच हौमे नर हो रहे जंगतों तदों ही काम जाब होई दा है जे मनुख आपने आपनों जेत ले मान जीते जाग जीत जेडा मनुख हौमे ते दवैतनार टाकरा करके हौमे वलों मर जान दा है हो ही वड़ा सोरमा है जेडा मनुख गुरू दी सिख्या लेके हौमे नूम काउंदा है संसार कवाशना वलों अजेत है अपने मानों आपने वासविच कर लेंदा है ओ मनुख परमातमानों मिल पैंदा है संसार करान पूमी वेचर उसे दावेस पावर्दी सूरमिया वड़ा समझो सूर बीर वर्याम किसे नहोड़ी है फोज स्तानी हाट पंचा जोड़ी है दासनारी अवदूत देन चमोड़ी है जिन जिन लेंड राए इहो इन ना लोड़ी है त्रैकुन इन कैवस कने ना मोड़ी है पर्म कोट माया खाई कहो केतब दुतोड़ी है गुर पूरा आराद बिखम दालफोड़ी है होंत इस अगे दिन रात रहां कर जोड़ी है पन्ना पंच सो बाई अर्थ कामादक पिकार बड़े सूर में ते बहादर सिपाई हैं किसे ने इननों ठले आने इनना पंचाने बड़ी बालबाली अते हा ठीली फाउज इकठी कीती होई है दुनिया दा आरतां किते रहे त्यागियानों में ए दा सिंद्रे चमेड देन दे हैं साबनों जेत जेत के आपने उन सारी करी जान दे हैं बस एही गाल लोड़ दे हन सारे ही त्रैगनी जीव इनना दे दबाव हेठ हन किसे ने इननों मोड नी पाया माया दी खातर जीवां दी पठकना के मानों इनना पंचादा किला है ते माया दा मो उस किले दे दुवारी डूंगी खाई पुटी होई है एक किला के में तोड़े आ जाए उड़े सद्गुर्णू जाद की दिया एक करड़ी फौज सर कीती जा सक दिया जे प्रभू दी मेर होवे ता मैं देन रात हाथ जोड़के उस गुरू दे सामने खलोता रहा जिसने आपने सेखनों विकारां दी एस पांज रंगी फोई दे बरुद लड़ाई शेडी रखन दी समरथा अते होंसला बक्षया है साधे विच्चों अजेहा सिंग केड़ा है जेसने कदे अबनाशी राज दी प्रावती ले शंगरश शेडन दी मांग कीती हुए फिर बड़े लच्चेदार सियासी पाशना दी वर्खा कर सकन दी अपार शक्ती वाले पंथ के जदे दारा मिच्चों केड़ा है जेसने अबनाशी राज लेंड ले कौन सेथ दे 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 प्रबंद करन दी गल कदे सोची भी हुए प्राप्त कर लेंड दा उद्म करना था पतानी केड़े पा गामले दी हिसे दी गल है आउ कटो कट उस अबनाशी राज दी प्राप्ती दा ग्यान था गुरदेव जी तो समझ लेए क्यों लीजए गड़ बंका पाई दोवर कोट अर तेवर खाई रहा पांच पचीस मोह मद मतसर अंडी परबल माया जन गरीब को जोर न पहुंचे कहां करूं रग राया काम के वारी दुख सोख दरवनी पाप पून दरवाजा क्रोद परदान महाबड दुंदर तेहमान मावासी राजा स्वाद सना टोप ममता को कबोद कमान चड़ाई तिशना तीर रहे काट पीतर योंगड लियो न जाई प्रेम पलीता सुर्त हवाई गोडा ग्यान चलाया ब्रम अगन सहजे परजाली एके चोट से जाया सात संतो ले लरने लागा तोरे दोए दरवाजा साध संगत अर गुर की किरपाते पकरियो गड को राजा पगवत पीर सकत सिमरन की कटी काल पैफासी दास कमीर चड़ियो गड उपर अर आज लियो अबनाशी पन्ना ग्यारां सो एकाठ अर्थ एस रीर विचला अपना तुरू पका किला काबू करना बहुत अउखा है एस दे दुआले दवैदी दोरी फसील ते तेनुगुणा दी तेरी खाई है रहा बालवारी माया दा आस्रा लेके पंज कामादक कथत पंजी तात मुहो हंकार इरखा दी फाउज लड़नू त्यार है ए प्रबू मेरी गरीब दी कोई पेश नहीं जा दी दस में की करा काम इस किले दे बुहे दा मालक है दुख ते सोक पैरेदार हन पाप ते पोन किले दे दरवाजे हन बड़ा कडाका क्रोध किले दा चौदरी है अजहे किले वेच मान राजा आकी ओबेट है जीब दे चस के मान राजे ने संजो पैनी होई है ममता दा टोप पाया है पैडी मात दी कमान कसी होई है तरिशना दे तीर अंदर दी अंदर सेद्धे होय है अजहा किला मिठों जित्या नी जा सकदा पर जुदों में प्रभू चर्ना दे प्रेम दा पलीता लाया प्रभू चर्ना विच जुडी सुर्तन हावाई बनाया पावराग्ट बनाया गुरू दे बख्षे गयांदा गोडा चलाया सैज अवास्ता विच अपड के अंदर अरभी जोत जिगाई ता एक ही साट नाल काम जबी होगे साथ ते संतोख लेके मैं उस फाउज दे टाकले ते लड़न लग पया दोमें दरवाजे में पान ले साथ गुरू अते साथ सांग दी मेर नाल मैं किले दा आकी मान राजा फड ले साथ सांग दे सिमरन दे बाल नाल मैं काल दी फाही दुनिया दे डरा दी फाही वड ले है प्रबु दादास कबीर होन, किले दे उपर चड़ बैठा है, सरीर नु वासकर चुके है, ते कदे ना नाश होन वाली, आतम कबाशा ही ले चुका है पाग एड़ा, शाष्टर अते संजो, लोहे दी पुशाक, काम करोध आद विकारा वरुद, लड़ाई करन वाले दी सना, अते शाष्टर की हन गरीबी गदा हमारी, खना सगल रेन शारी, इस आगे को न टिक है विकारी, गुर पूरे ए गल सारी, पन्ना छे सो अठाई पै निर्पो हर अटाल मन, शवद गुर नेजा गड़ियो, काम करोध लोब मुह अपत, पांच दूत बेखंडियो, पन्ना तेरा सो श्यानवे अर्थ हरीदा पाओ रखन दे कार्ण निर्पाओ हो के कते साथगुर दे शवद दी बरकत नाल हरीणू मान विच तार्या, ए नेजा गड़ के वर्त के काम करोध लोब मुह हंकार इना पञ्या वेरियां दा नाश कर देता सेना साद सुमू सूर अजितं सनाहं तज निमरता अहवदा गोण गोबिंद रमनंग ओट गुर शवद कर चर्मन अरूड ते असवराथ नागा बुजन ते प्रभ मालग बिचर ते निर्पाई सतु सेना ते अंते गुपाल कीतन जित ते बेशव संसारे नानिक वस्यान कर पांच तसकरां पन्ना तेरां सोच पंजा अर्थ गुर्मक जाना अजेत सूर में दी सैना है अंगरीबुई सबाओ उना दे सरीर उत्ते संजू है गोबिंदे गुण गुण गुणे उना कोड शेष्टर हन गुर्शब दी ओट उना दे हाथ विच टाले संत जान परमातमा दे मिला आवदा रस्ता पाड़ देरें दे हन। न ये ओब रात अते हाथियां दी सवारी कर दे हन। नाम क्रोद मन हिरलया, मन मुख अंदालोय, ग्यान खडग, पंच दूत संगारे, गुर्मत जागय सोय, नाम रतन परगासे आ, मन तन निर्मल होय, नाम ही नक्टे फिरे, बिन नामे बहरोय, नानक जोत और करते लिखे आ, सो मेट न सके कोय, पन्ना चौदा सो चौदा, जीवदा हिरदा कार आतमक सरमाया लुटेया जान दा, पर जीवनू ये पता नहीं लगदा, अपने मन दे पिछे तोरन वाड़ा मनुख आतमक जीवन दी सूज़ वल्लों अन्ना रहिंदा है, काम करोधने उस दे मननू चौराले आंदा, जीडा मनुख आतमक जीवन दी दवार फड़के कामादक पांज वैरिया नू मार लेंदा है, उही गुरू दी मात दी बरकतनार माया दे हल्या वल्लों सुचेत रहिंदा है, उस दे अंदर पर मातमा दा नाम रतन चमक पेंदा है, उस दा मान, उस दा तान पुटर हो जान दा है, पर नाम तुं वांच पैके औरूंदा रिंदे, पावसदा दुखी रिंदे, गुर्देव जी दा फरमान है के करतार दी रजा यू है के नाम ही इन पराणी दुखी रहे, सो करतार ने जो कुझ तो दरगा तुं ए लेख लिख देता है, इस नो कोई मिटा नी सगदा, पाग इडी सूर मा बली, स संसार अखाडे विच विकारा रूप सतानी फाउज राड, सफल लडाई करन वड़े सूर में अथवा बली, जेन मिल मारे पांच सूर बीर, ऐसो कौन बली रे, जेन पंच मार बिदार गुदारे, सो पूरा इह कली रे रहा, वड़ी कौम वास पागे नाही, महकां फाउज हठली रे, कहो नानक, तेन जान निर्दलिया, साज संगत के चली रे, पन्ना चार सो चार अर्थ, कोई विल्ला ही ऐसा बलवान मनोख है, जेसने गुरूनू मिल के कामादक पंचा सूर में अनू मार ले वे, जगत विच ओही मनोख पूर्ण है, जेसने इना पंचा नू ली इना दी फौज बड़ी मजबूत है, गुर्देव जीदा पुर्मान है कि सिर्फ उस मनोख ने इना नू चंगी तरह लताड़या है, जेडा सा संगत आसरे विचरिंगा है, जो जान लू जान मने से हों, से सूरे परदाना, हर सेती सदा मिल रहे, जिन्नी आप पैशाना, प अपने मनना लड़ दे हन, ओ सूर में अते मनने पर मनने इनसान बढ़ दे हन, जिन्ना ने आपने आपने आपनों पुशान लिया है, ओ सदा थिर प्रभू नार मिले रहे दे हन, पाग ससा केस परकार दी जेतलई जू जना है, सावतों वड़ी फते मान जेतलैन वेचे, जेसने मान जेतलिया, उसने मानो सारा संसार जेतलिया, मान जीते जाग जीत, मान वासविच आजान नार ही, सारे विकार निरबाल हो जान दे हन, जेसने गुरू दी किरपा नार आपना मान जेतलिया, समझो के उसने सारा जगत जेतलिया, जिन गुर पर साधी मान जीते आ, जागतेने जताना पन्ना एक हजार उनान में गुरु गरांशैब जी दी शर्न पैके शब्द विचारतों सेद लेके आपना जीवन गुर्मत उनसार बना लेनल और खेतों आउखा अखाडा जितेया जा सकते बिख्मों बिख्म अखाडा मैं गुर्मिल जीता राम पन्ना चार सो तरवंजा सो माननों जेत लेना ही असल जीवन जेतेया ता पज्या विकारां दी गुलामी छोटी आपना मान जेत लेन वाडे मनोकदी मैं मासाधगुरानी यों लिखी है से मोक्त जे मान जने फिर तात न लागे आए दसमें दुवार रहत करे तिर पबन सो जी पाए पन्ना चार सो नबे अर्थ जेडे मनोक अपना मान जेत लेन दे हन वो माया दे बंदना तु अजाद हो जान दे हन माया दी ओपज पंजे विकार उना ते जोर नी पासागदे जेडे भी मनोक इंदिर्यां दी पौँचतों उथां चित आकाश विच उचे आतमक मंडल विच आपनी रहेश बना लें दे हन ओनानों तेन पबना विच वियापक प्रबुदी समझ पैजान दी है राख पिता प्राव मेरे मुही निरगुण साब गुण तेरे पंच बिखादी एक गरीबा राखो राखन हारे खेद करें अर बहोत संतावे आयो शर्न तुहारे करकर हारे अनक बहों पांती छोड़े कत हुनाही एक बात सुनता की ओटा साद सांग मिट जाही कर किरपा संत मिले मुही तेन ते तीरज पाया संती मांत दियो मुही निरबो गुर का शब्द कमाया जीत लए ओ महां बखादी सैज सुहेली बाणी कहो नानक मन पया परगाशा पाया पाद निरबाणी पन्ना दो सोचे अर्थ ये मेरे मितर प्रभु मैंनों गोण ही इननूं बचाले सारे गोण तेरे विच वासवे चहान जिस्ते मेर खरें उसे नूं मिल दे हन मैंनों आपने गोण बख्ष के अउगणातों बचा रहा हो ये सहेता करन दे समराथ प्रबू मैं गरीब अते इकला हां अते मेरे वेरी काम आदक पांज हन। मेरी सहेता कर मैं तेरी शर्न आया हां। ये पांज मैंनों दोख देंदे हन ते बहुत सताओं दे हन। वाई गुरु जी का खाल सा कहना वाई गुरु अगे सेंग दा ए आत्म समर्पन है ए पिता प्रबू इना पन्या बिखा दियां तों बचान ली मैं कई किसमादे अनिका जतन करकर के ठाक गया हां ए किसे तरा मी मेरी खलासी नहीं कर दे ए वाई गुरु जी तेरी किरपा दु दी संगत दा आसरा लिया है जिते मेंनू गुर्मक संत मिल पए जिनना तो मेंनू इनना पन्या बिखा दियां तों निडार कर देन वड़ा उपदेश मिलिया ते मैं गुरु दा शब्द आपने जीवन विच तार्न कर लिया गुरु दी आत्मक अडूलता देन वाली ते सो देन वाली बानी दी बरकत नाल मैं ओ पंजे वड़े चगडालू जेतले हन। दर्जा प्राप्त कर लिया है जिते कोई वाशना नहीं पो सागदी। मनमुखदी जित नेत निहफल कर्म कमाए बफावे दुर्मतिया जाब आने बलवंच कर चूट ता बजाने जग जितिया। पन्ना सात सोते ही खर्थ खोटी बुदी वाड़ा मनोख़ सदा काम करदा रहींदा है जेस तूँ कोई लाव नहीं प्रवी अजहे व्यार्थ काम करके लाफा मारदा है जिदों कोई ठगगी करके चूट बोलके कोज माल ता नलेया हुदा है तो दो समझदा है के मैं दुन जेतले है जिस परकार दे सूरु में बाढ़ना है जिस परकार ना शेष्टर होना है अते बिकारां बरोद जिस जांगन नो जेतना है इना सारियां गल्ना दा ग्यान ग्रहन करन लाई सिरी गुरु गरंसैब जी दी सेवा विच हाजर होना है उना दे हुकमान विचारना अत उना दे अमल करना जेडे हुकम ओ अपने ब्यांत गुरु शावदां दुवारा बार बार समझा रहे हैं साधा पर मुख तर्म सी के साधगुरां दे ग्याननू समझ के गुर्मत दे सूरु में बनके उस जांगवलों अपना त्यान एक पालवी ना हटां दे पर साधी हो में ने सानू एक कैना सिखा देता है के असीं गुरु गरांसाभ जी लिए शांदार गुरु कार कोई एसलेग दा नहीं बना रहे के उना दे हुकमादी परवा करन दा बंदन से हिड लए पावसीं गुरु जी दी अजही परवा करन तो बहुत अगे लंग चुके हां अते गुरु कार बना लेन विच साधगुरां दी खोशी मान बैठे हां सानू जाद रखना चाईदा है के सियासी लडाई नू सिखी दा तर्म जो दमान लेना आत्म हत्या कारनवारी गंबीर पोल है गुरु दी दसी इस जांग नू लड़दे रहन दी लोड़ पुला के हंका आरवा सोई जिनना लडाईयां दी जेतवेच अस्मी सूर में बन रहां साधी इस सूर मताई बारे साधगुरां दा फुर्मान इस परकार है सूरे एना आखिये अंकार मरें दोख पावें अंदे आपना पिशाणी दूजे पाच जावें आत करोध सियों लूज दे अग्ये पिछे दोख पावें अन्ना एक हजार उनाने में अर्थ जो मनुख हंकार विच मर्दे खाब दे ते दुखी हुंदे हन ओनानू सूर में नहीं आखिदा उहंकारी अन्ने अपना असला नहीं पिशाण दे ते माया दे मो विच खुवार हुंदे हन बडे क्रोध विच आके दूजियाना लड़ दे हन ते एस लोग ते परलोग विच आत्मक तौर ते दुखी ही रही दे हन इस पाकनू मी अखों उले ने कीता जा सकदा के दशमेह जी दे नेजता अमनू से दा आरजान पिछों बबबा बंदा सेंग बहादर दे समेतों ही खालसा जी ने सियासी जंगां जुद्धां विच जूजना अरंब कर दिता सी पर ए गालबी पोल नहीं जानी चाही दी के ओस विड़े खालसा जी पूरन तौर ते मर जीवडा बन चुका होया सी स्वार्थी रुची सेंग दे आचन दे नेडे नहीं सी टोक सागदी ओ समेधियां तार्मक अते सियासी ताकतां जिथे सेंग सुरूग दा खुरा कोज मटा देन ले लाक बनी फिरदियां साना ओ थे ओधोमे शक्तियां गरीबां दा लहुन चोड़न वेच भी कोई कसर नहीं सी शाड़ रहिया सो खालसा जी ने हले मीराज दी स्थापना करनी खालसा ही तरम दा आंग समझया सी उना जंगां जुद्धा समें वी खालसे दा नेज सो आर्थ किते नजर नहीं सी आंदा मर जीवडियां दी ओ फाउज नरूल गुरू अते वाई गुरू दी दे हुकम वेच विचर दी सी उस वेड़े दे तरम जुद्ध विच मिलदी फते किसे सिंग दे अंदर हंकार पैदा नहीं सी कर सक दी हर सियासी फते समें खालसा जी दा सेर शुकराने वजों साथगुरां दे चरना विच चोक जान दा सी क्योंके खालसा जी आपा पाव गुआ के तनो मनो अते तनो वाई गुरु जी दे बाण चुके सान इसली हर मैदान वेच मिलदी फते वी वाई गुरु जी दी ही फुंदी सी त्यागी सुबा आदे मालक आपना साब को जर गुरु पंथतों कुरबान कर देन वाले पंथक जर्नेलाने जिन्यामी जंगा लड़िया फते सदा उना दे चर्न चुमदी गए खाल से दे आचर्न दी उजता अते सुचता दे सोले वेरियाने वी गए सिटाए होया के समुचा खाल सापन शक्ती शाली राज पागदा मालक बन गया तोकमा समा मिल दिया हैं तिलक तारीबे पर सेख राजयां ते महाराजयां दे दरबारां विच को सरदा चले आ गया महाराजा रणजी सिंग समेट लगबग सारी राज कराने किसे ना किसे पकों ब्रामनी रीती रवाई दी पकड विच आउंदे गए ओ समेटों ही सारा सेख पंथ गुरू ग्रान सैव जी दे कई तरां दे मंतर पाठा प्रती शर्दा बना के गुर्मत ग्यान तो सकना होई जा रहा सी खालसे दा जथेदार सुवार्थी उंदा गया आचरन टेंदियां कला वलनू चाले पातो रिया अंग्रेज ने राज पाख हो लिया सिखी दे मुडले वैरी प्रोहतों सेख पंथ दी शक्ती दा पेद समझ के चातर अंग्रेज ने गुर्दवारियां ते काबज हो चुके ओदासी निर्मले संपर दा ये रूप बरामन महानता दी पेठ ठोकनी अरांब कर देती महानता ने केंदरी अस्थान सिरी दरबार सहिब अमरसर ननकाना सहिब समेत सारे इतियास्ग गुरु करावच लागपाग सारे सेख तर्म अस्थाना वेच बरामनी रीत चालू कर ले समुच्चे पंथ नो बिपर्न के रीता तारनी बना लेन दा काम जोर फड़ गया मंदरावांगी गुरु करावच काम देवते दी पूजा भी अरंब होगए कई सेख बचियां दे सात पांगो ए ताँ खाल साजी दी अनख जागी सूर में तली ते सेर राख के नितर पे ननकाणा सेब जैतो अते गुरु के बागवर गे मोर्चें वेच शांत अनी दें सिखाने शिहीदियां पाईया बढ़ियां मुश्कलां आते कुर्बानियां परे लम्मे शंगर्श पिच्चों गुर्दवारियां दा प्रबंध महांतां दे कवजे विच्चों अजाद होया संखां अते कड़े आलांदे थां गुरु दरबारां वेच फिर नगारियां दी गड़ गड़ाहट सुनी जान लागवई वाहिपुर्जी का खालसा वाहिपुर्जी की फते दा बोल बाला होया पर अंग्रेज दे जाल विच फसके गुरुदवार एक्ट लागू करवाल एंड़ फाउजां जेत के अंतनु खारियां ने किताब विप्रण की रीततों साचदा मार्ग पाग पंजमा लेखक सरदार गुर्बक सिंग काड़ा अफगाना जवथे कांड़ दा स्तारमा पाग अवाज गुर्जांट सिंग रूप वाली वाहिपुर्जी का खालसा वाहिपुर्जी की फते